नमस्कार दोस्तों, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों CISF Constable भर्ती परीक्षा 2024 का vacancy निकल गया है। चूँकि vacancy अच्छी खासी है और ट्वेल्थ पास है, 31 अगस्त से अप्लाई है। डिटेल नोटिफिकेशन हम देखने वाले हैं कि क्या-क्या इसमें खोजी जा रही है और कौन-कौन से लोग भर सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चूँकि ये vacancy सिर्फ और सिर्फ मेल वालों के लिए है, तो जो फीमेल कैंडिडेट हैं वो इस चीज़ को स्किप कर सकते हैं। देखिएगा cisf में देखिएगा Central Industrial Security Force notice, recruitment of constable FIR, उसके बाद मेल 2024 इन cisf है, ठीक है। अब देखिए, अगर आप कांस्टेबल बनते हैं तो जल्द ही आपका प्रमोशन होके इंस्पेक्टर वगैरह तक आराम से कुछ ही दिनों में पहुंच जाते हैं। लेवल थ्री के पोस्ट है और यहाँ पे देखिएगा लिखा हुआ है online application are invited from male Indian citizen for filling up temporary post of constable. Temporary post का मतलब ये नहीं आप समझिएगा कि आपको कुछ ही दिन जॉब करके निकाल दिया जाएगा। वो पोस्ट होता है वैसा, उसके बाद आपको कहीं एडजस्ट कर दिया जाता है उसी डिपार्टमेंट में, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हाँ पोस्ट टेम्पररी है, आपका जो सिलेक्शन होता है वो टेम्पररी नहीं होता है। तो ध्यान रखिएगा इस बात को कि टेम्पररी मतलब ये नहीं होता है कि आपको टेम्पररी के तौर पे बुलाया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे और भी जो चीज़ें दे रखी है कि कैसे कैसे आपका एग्ज़ाम होगा। देखिए, पहले फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, उसके बाद डीवी होगा, उसके बाद आपका सीबीटी होगा, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, और सीबीटी के आधार पे ही आपका जो है वो सिलेक्शन होगा। ये सब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, यानी कि अगर आप दौड़ जाते हैं, आपका फिजिकल स्टैंडर्ड है, हाइट वगैरह, तब जाके आप एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई करते हैं, आप एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। चलिए पहले सैलरी की ही बात कर लेते हैं। सैलरी अगर लेवल थ्री की है इक्कीस हज़ार सात सौ स्टार्टिंग आपकी सैलरी बेसिक हो जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका इंसेंटिव मिला के तकरीबन चालीस हज़ार आपको सैलरी बन जाएगी। ये आप चालीस हज़ार प्लस आपको सैलरी स्टार्टिंग में बन जाएगी। आपके vacancy जो है आप देख सकते हैं कि हर एक स्टेट का कुछ कुछ अलग अलग vacancy आपको देखने को मिल जाता है। टोटल नीचे जाइएगा तो आपको vacancy ग्यारह सौ तीस vacancy देखने को मिल जाती है, देखिएगा। उसके बाद अगर नीचे हम चले जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो आप साइंस के साथ ट्वेल्थ कर रखे हैं तभी आप इस फॉर्म को डाल सकते हैं। एज की हम बात करें 18 से 23 वर्ष तक, और आपके जो कैटेगरी वाइज जो एज रिलैक्सेशन मिलता है वो तो मिलता ही रहेगा। ओबीसी में ध्यान रखिएगा कि आप जो है वो तीन साल आपको यहाँ पे मिलता है, ठीक है। देखिए, एक होता है ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर, तो वो एज के लिए नहीं होता है, वो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा, लेकिन हाँ सीट में रिलैक्सेशन ओबीसी में नहीं मिलता है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि आप एक एनसीएल होता है, एक क्रीमी लेयर होता है। क्रीमी लेयर में जिनका कि सात लाख से ज़्यादा इनकम होता है तो उनको एज का तो छूट मिल जाएगा, लेकिन आपको जो सीट है ओबीसी का वो नहीं मिलेगा, आपको यूआर वाला मिलेगा। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा कि अगर आप सीएल में हैं, क्रीमी लेयर में है तो।
चलिए एक सर्विसमैन वगैरह का इसमें दे रखा है कि क्या क्या चीज़ें चाहिए और मेडिकल कैटेगरी वगैरह क्या चाहिए। सिलेक्शन का प्रोसीड्योर मैंने शुरुआत में ही बता दिया कि आपका सिलेक्शन जो है वो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, यानी कि आपको रनिंग करना है और ये सब जो आपका है इसमें एग्जामिनेशन फ़ीस की हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा uploading photographs how to apply, यहाँ पे इसके वेबसाइट पे सी I S F के वेबसाइट पे जाके अप्लाई करना है। उसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि फ़ीस जो है वो सौ रुपया लगेगा। Candidate belonging S C S T वगैरह का जो है वो फ़ीस यहाँ पे माफ़ कर दी गई है। उसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पे करेक्शन जो है वो आप दस दस चौबीस से आप बारह दस चौबीस तक जो है वो करेक्शन इसमें कर सकते हैं अगर कुछ गलती आपने कर रखा है तो। उसके बाद यहाँ पे अगर नीचे चले जाते हैं तो रिक्रूटमेंट प्रोसेस यहाँ पे जो मैंने बताया था कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसके बाद आपके डी भी होंगे, उसके बाद आपके एग्जाम होंगे। देखिए पेट जो है वो आपके फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट आपके पाँच किलोमीटर रनिंग है इन 24 मिनट में। फिर फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसमें आपको 170 सेंटीमीटर और चेस्ट 80 से 85 मांगा गया है और इसमें भी आपको रिलैक्सेशन मिल जाता है अगर आप हिली एरिया से बिलोंग करते हैं, इन सभी क्षेत्रों से बिलोंग करते हैं तो। और चेस्ट एक्सपेंशन में भी आपको छूट यहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद नीचे चले जाते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, वेट वगैरह भी आपके प्रोपोर्शनल में होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि फिक्स है कि इतना ही वेट चाहिए, आपके हाइट के अकॉर्डिंग आपको प्रोपोर्शनल में उसका वेट जो है वो चाहिए, ठीक है। उसके बाद अगर आपका फिर एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम देखिएगा दो घंटे का होता है 120 मिनट में। आपके रीजनिंग के 25 क्वेश्चन, जीके के 25 क्वेश्चन, मैथ्स के 25 क्वेश्चन और हिंदी के, हिंदी या इंग्लिश कोई एक लैंग्वेज में आपको 25 क्वेश्चन 25 नंबर के होंगे। उसके बाद यहाँ पे निगेटिव नहीं है, यहाँ पे जो भी आपका एग्ज़ाम होगा नॉन निगेटिव होगा, तुक्का मार के भी आप सौ में सौ बना सकते हैं, ठीक है ना, सौ क्वेश्चन का सौ नंबर में, ठीक है। बाकी आपके जो क्वेश्चन है वो आपके ट्वेल्थ लेवल तक के साइंस सब्जेक्ट कवर करेगा, यानी कि देखिएगा question of written test O M R C B T will be twelfth standard, यानी कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का लिखता है लेकिन आपके टेंथ स्टैंडर्ड तक ही लगभग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ट्वेल्थ टेंथ इलेवेंथ का लगभग आपको जो है वो हो सकता है कि दस बारह क्वेश्चन दिख जाए, लेकिन ज़्यादातर आपके जो है वो ट्वेल्थ टेंथ तक के ही पूछे जाएंगे। बाकी और कुछ है नहीं, कोई भी और अपडेट आती है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। यहाँ पे कैसे प्रोसेस कैसे कैसे आपको भरना है ये सब इसमें दिखाया गया है चित्र के माध्यम से। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आई होगी। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।